Hi guys, welcome back to my channel. My name is Priyad Ugra and I'm back again with another video. आज की इस वीडियो में मैं लिकर रहा हूँ आपके लिए GitHub की तरफ से Campus Export Program होने वाला है. जिसमें पार्टिसिपेट करने पे आपको बहुत सारे यहाँ पे benefits दिये जा रहे है GitHub की तरफ से. आप उनकी community के साथ जुड़ सकते हैं. आपको बहुत सारे यहाँ पे जो है वो prizes बलने वाले हैं, swag आप यहाँ पे collect कर सकते हैं GitHub की तरफ से. आपको यहाँ पे t-shirts वगएरा जो होती हैं वो आप यहाँ पे collect कर सकते हैं. आपको मौका दिया जाएगा यहाँ पे GitHub की तरफ से. जो भी meetings होती हैं या कोई उनके webinars वगएरा होते हैं, कोई भी program होते हैं. उनको free of cost आप access कर पाएंगे और साथ ही में अगर आप training करना चाते हैं. वो भी आपको यहाँ पे 6 months की free training offer की जारी है GitHub की तरफ से. यह सारे benefits आप ले सकते हैं जस्ट इस program को attend करने के बाद. सारी details के लिए मैं आपको यही बोलूँगी. आपको इस video को end तक देखना पड़ेगा, because बहुत ही informative content में इसके अंदर आपके लिए लेकर रही हूँ. So, especially students के लिए, college students है आप, आपके लिए बहुत अच्छी, यहाँ पे opportunity निकल के यह बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और साथी में recognition जो मिल रही है वो अलग से. So, यहीं बोलूँगी, इस video को end तक जरूर देखिये. So, without wasting any time, let's start the video. Before starting the video, I would like to request all my viewers. If you are new to my channel, then please go and subscribe to it. And do forget to hit the bell icon so that you never miss an update. Also, I'm active on my Telegram channel and my WhatsApp group. So, if you want to ask me anything related to free courses, certification or anything related to your career, then you can join me there. So, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, campus program का इसका link जो है, जितने भी links से related होंगे, वो सारे आपको नीचे description में मिल जाएंगे. One by one मैं आपको सारा process यहाँ पर समझा दूँगी, कैसे आपने यहाँ पर इस program के लिए apply करना है, क्यों आपको apply करना है, और क्या step रहेगा पूर आपने भी training होती है github की तरफ से, वो आपको free of cost यहाँ पर मिलने वाली है, साथ ही में आप इनकी community के साथ जूड सकते हैं, अगर किसी भी तरह क्या यहाँ पर github की तरफ से conferences होते हैं, को speaking opportunities होती हैं, वो आप यहाँ पर access कर सकते हैं, organize के अगर मैं बात करूँ, सो जितने भी swags और gifs होते हैं आपको github की तरफ से, वो आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं, आप connect कर सकते हैं, github की community के साथ, बाकी students के साथ, leaders के साथ, उनके साथ collaborate कर सकते हैं, और आपको बहुत अच्छा मौका दिया जाएगा, यहाँ पर अपना network बिल्ट करने का, तो यह कुछ main जिनकी वज़ा से आपको मैं यह recommend करूँगी, कि आप इस program को जरूर जोइन कीजे, बात करते हैं कि कौन-कौन इसके लिए eligible है, यह link भी आपके लिए में description में provide कर दूँगी, जहां से आप यह पता कर सकते हैं, कौन-कौन इसके लिए eligible है, so at least आपकी age यहाँ पर बताईगी GitHub Student Developer Pack, जो कि यह है, get the pack पे आपको click करना है, बट उससे पहले एक और step है, जो कि मैं आपको बताऊंगी, और आपके पास GitHub का account होना mandatory है, वो तो आप चानते ही, अगर यहाँ पे अगर आपको एक program के लिए apply करने है, so obviously आपको यहाँ पे account जो है, वो चाहिए चाहिए, बात कर करते हैं कि क्या इसका step by step process रहेगा, so चलते हैं फिर से previous link में, यहाँ पे आप देख सकते हैं, process बताया गया है कि किस तरह से आप इसके लिए apply कर सकते हैं, so सबसे पहला step है, get the GitHub Student Developer Pack, so उसको लेने से पहले मैं आपको यह बोलूँगी, कि अगर आपका अभी तक account नहीं है, so आप create an account पे click करिए, अगर already है, so आप यहाँ पे username और password यूज़ करके अपना account login कर सकते हैं, एक बार जब आप यहाँ पे अपना account वगेरा set कर लेंगे, so आपके पास एक email verification आने वाली है, जिस भी email id से आपने यहाँ पे login किया होगा, या account create किया होगा, so आप देख सकते हैं आपको कुछ इस तरह की mail आने वाली है, verify email address पे click करते ही, आपके पास जो है, वो आपकी email यहाँ पे verify हो जाएगी, एक बार आपका account यहाँ पे बन गया, उसके बाद आपको जाना है फिर से first link में, जहाँ पे आप देख सकते हैं, लिखा गया है, पहला step है हमारे पास, get the gith student developer pack, so यह आपको यहाँ पे लेना पड़ेगा, चलते हैं हमारे student developer pack की तरफ, जहाँ पे आपको पास आप देख सकते हैं, get the pack option यहाँ पे आगया है, so get the pack click करते ही, आपके पास यहाँ पे options पूची जा रही है, what email address do you use, what is the name of your school, so आप यहाँ पे अपनी university का नाम लेख सकते हैं, जैसे कोई भी word आप type करेंगे, हर एक university यहाँ पे mentioned है, and how do you plan to use GitHub, so वो भी आप यहाँ पे mention कर सकते हैं, then you have to click on submit your information, बीच में किसी भी step का, अगर आपको पता नहीं चलता है, आप मुझे comment section में पूच सकते हैं, मैं आपको उस चीज का answer, मीचे comment section में ही दे दूँगी, या तो आप मेरा WhatsApp group join कर लीजे, वहाँ पे भी इसी तरह के problems के solutions मैं आपको provide करती हूँ, उसके बाद चलते हैं हमारे next step में, so next step है आपके पास की complete the application process, एक बार जब आपका यह submit information पे आप click कर देंगे, उसके बाद आपके पास जो है, कुछ इस तरह से आपका अपको अपना अप्लोड कर सकते हैं, उसके बाद आपको click करना है process my information में, इसे next step आपका देखते हैं, so यह आपका two step process है, जहाँ पे आपको पास application process आपका complete हो जाएगा, एक बार आपकी application यहाँ पे processing के लिए चली जाती है, फिर backend team की तरफ से आपका application यहाँ पे verify की जाएगी, अगर करते हैं, so आपको submit करना पड़ता है एक video resume, so यहाँ पे लिखा गया है, अगर आपकी application successful होती है, so आपको invite किया जाएगा to submit a five minute video introducing yourself, so आपको यहाँ पे video resume अपना जो है, वो upload करना है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, यह mandatory step है, यह third step आने वाला है, यह तब ही आएगा जब आपकी एक बार application जो है, वो यहाँ से verify हो जाती है, और आपकी application जो है यहाँ पे accept हो जाती है, एक बार जब आपने यहाँ पे अपना resume भी upload कर दिया, उसके बाद four step है, कि आपको यहाँ पे आपका जो program है, वो start हो जाएगा, मतलब आपकी submission होने के बार, आप यहाँ पे six weeks क जो training GitHub की तरफ से आपको offer की जाली है, free of cost, जिसके अदर six modules मिलेंगे आपको, and at least आपको 12 hours to year to complete this training, so यह आपको यहाँ पे free of cost आप access कर पाएंगे, and at the end जब आप यह training यहाँ से complete कर लेते हैं, so आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप बन जाएंगे member of GitHub campus expert, and आपको जितने भी मैंने benefits यहाँ पे बताएं, उसके लिए आप यहाँ पे eligible हो जाएंगे, so यह रहाँ पूरा step कैसे आपने यहाँ पे अपना account create करना है, कैसे आपने application process अपना complete करना है, क्या इनका पूरा workflow रहेगा, so सारी चीज़े मैंने आज इस वीडियो में आपके लिए clear कर दी है, in case अगर आपको certification की need है, so वो भी आप मेरे साथ वहाँ पे discuss कर सकते हैं, so आज की इस वीडियो में बस इतना ही, I hope आपको पसंद आई है, अगर आई है, so please इसे अपनी friends के साथ ज़रूर share कीजे, तकि उनको भी इस opportunity के बारे में पता चल सके, so आज की इस वीडियो में बस इतन that's it for today, thank you so much, have a good day